बिना मलाई के मलाईदार लड्डू हमने बनाकर तैयार किए हैं। दानेदार सूजी के लड्डू बने हैं। एक अलग तरह से इसे हमने बनाए हैं। बहुत ही टेस्टी, सॉफ्ट, नरम, मुलायम लड्डू बनकर तैयार होता है। एक मैं आपको तोड़कर बताती हूँ। देखिए कितना नरम, सॉफ्ट, मुलायम लड्डू बनकर तैयार हुआ है। चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाया जाता है।
Hello friends, मैं हूं Manorama. Cook With Manorama में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है।
सूजी का लड्डू बनाने के लिए यहाँ पर हमने 1 cup suji लिए है। सूजी आप कौन सी भी ले सकते हो, मोटी सूजी, महीन सूजी, दोनों सूजी से लड्डू परफेक्ट बनकर तैयार होते हैं। यहाँ पर हमने वो सूजी ली है जिससे उपमा बनाया जाता है, उस सूजी का इस्तेमाल किया है। इसे हम एक बाउल में डालेंगे। हमने 1 cup suji लिए है, 1 कप हमें इसमें मिल्क डालना है। मेजरमेंट का हमें ख्याल रखना है, जितना सूजी लेंगे मिल्क उतना ही डालना है। मिल्क रूम टेम्परेचर का है, ना ही ठंडा है ना ही गर्म है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सूजी और मिल्क अच्छे से मिक्स कर लेना है। एकदम परफेक्ट लड्डू बनकर तैयार होता है। अब इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे। तब से हम कुछ और तैयारी कर लेते हैं। 1 cup suji हमने लिए थे, तो यहाँ पर हमने आधा कप चीनी लिए है। इसका हमें पाउडर बनाना है। हम इसे मिक्सी के जार में डालेंगे और इसे पीस लेंगे। देखिए पाउडर हमारा परफेक्ट बनकर तैयार है। अब हम आगे की तैयारी करते हैं। यहाँ पर हमने 4 tbsp घी लिए हैं। घी को हम अच्छे से मेल्ट होने देंगे। देखिए घी मेल्ट हो चुका है। अब इसमें हम कुछ ड्राई फ्रूट्स है उसे फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर मैंने बादाम और मुनक्का ली हूँ। आप अपने हिसाब से ड्राई फ्रूट ले सकते हो, जो भी आपको पसंद है। इसे हम हल्का सा भून लेंगे। इसका हल्का ही कलर चेंज करना है। इस तरह से अगर हम ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करके लड्डू में डालते हैं तो क्रंचीनेस आ जाता है, खाने का टेस्ट लड्डू का और भी बढ़ जाता है। देखिए अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे। सारे ड्राई फ्रूट्स हमें निकाल लेना है। देखिए ड्राई फ्रूट्स हमने निकाल लिए हैं। अब उसी घी में हम सूजी डालेंगे। जो सूजी हमने भिगो कर रखे थे उतने ही घी में डालना है और ज़्यादा घी की इसमें ज़रूरत नहीं है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और चलाते हुए इसे हमें अच्छे से भून लेना है। इसे तब तक हमें भूनना है जब तक ये दानेदार नहीं बन जाता है। थोड़ा समय लगेगा, कम से कम 15 से 20 मिनट का समय जाता है इसे दानेदार रूप में आने के लिए। इसे हमें मीडियम आंच पर भुनना है, तेज़ आंच पे, धीमी आंच पर नहीं भुनेंगे। मीडियम आंच पे इसे हम अच्छे से चलाते हुए इसे भून लेंगे। देखिए एक डो के फॉर्म में ये आ चुका है, थोड़ा सूख चुका है।
इसी तरह चलाते हुए हम इसे भूनेंगे। इसीलिए जब भी हम सूजी को दूध में भिगोते हैं तो हमें परफेक्ट मेजरमेंट का ध्यान रखना है। जितना सूजी ले रहे हैं, मिल्क भी हमें उतना ही लेना है। सपोज़ अगर हम मिल्क ज़्यादा लेते हैं तो हमें और समय लगेगा इसे दानेदार रूप में लाने के लिए। इसके लिए जितना सूजी है उतना ही मिल्क हम लेंगे तो परफेक्ट बनकर तैयार होता है। देखिए थोड़ा-थोड़ा ये दानेदार हो रहा है। इसे इसी तरह से चलाते हुए, प्रेस करते हुए हम अच्छे से भून लेंगे। एक अलग तरह से लड्डू बनकर तैयार होता है। सूजी के लड्डू तो कई तरह से बनते हैं, इस बार हमने अलग तरह से बनाए हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है, खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। आप एक बार इस तरह से सूजी के लड्डू ज़रूर बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनेंगे। एक डिफरेंट तरह का हो जाता है। देखिए इसे हम अच्छे से चलाते हुए दानेदार रूप में लेकर आएंगे। बहुत जल्दी हो जाएगा ये। देखिए दानेदार रूप में आ चुका है। देखिए एक एक दाना इसका अलग हो चुका है। बस हमें इतना ही भुनना है। अब हम गैस को बंद करेंगे, इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक करिए, Cook With Manorama चैनल को सब्सक्राइब करिए और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें।
मिश्रण देखिए थोड़ा ठंडा हो चुका है। अब इसमें हम चीनी का पाउडर मिक्स करेंगे। गरम गरम में हमें चीनी का पाउडर मिक्स नहीं करना है, थोड़ा ठंडा होने के बाद ही करेंगे। इसमें ड्राई फ्रूट्स हम मिक्स कर लेंगे। इलायची पाउडर डालना है, आधा चम्मच यहाँ पर हमने छोटी इलायची का पाउडर डाले हैं। इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये अभी सूखा लग रहा है, चीनी का पाउडर डाले पर ये सूखा नहीं रहेगा। जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो परफेक्ट सब हो जाएगा। आराम से हम इसके लड्डू बांध सकते हैं। इसमें हमें नहीं मिल्क और ऐड करना पड़ेगा, ना ही हमें घी ऐड करना पड़ेगा। जो भी मेजरमेंट हमने लिए हैं एकदम परफेक्ट है। देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम लड्डू इसका बांधेंगे। जितना बड़ा हमें लड्डू बांधना है उतना हम ले लेंगे और इसका एक लड्डू बांधेंगे। देखिए कितने आसानी से लड्डू बन रहा है, एकदम सॉफ्ट, नर्म, मुलायम, मुंह में रखते ही घुल जाए, इतना टेस्टी लड्डू बनता है। बिना मलाई के मलाईदार लड्डू बनता है। देखिए कितने आसानी से बन चुका है। इसका शेप भी देखिए कितने आसानी से आया है। ऐसे ही लड्डू हमें बनाकर तैयार करना है। एक अलग तरह से लड्डू हमने बनाए हैं। बहुत ही सॉफ्ट लड्डू है, बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। देखिए कितने आसानी से बन जा रहे हैं, बिल्कुल मेहनत नहीं करना पड़ता है। देखिए सारे लड्डू हम ऐसे ही बनाकर तैयार कर लेंगे। परफेक्ट लड्डू हमारे बनकर तैयार होंगे, बहुत ही टेस्टी लड्डू बनेंगे। देखिए सारे लड्डू हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं। झटपट बनने वाला लड्डू है, ज़्यादा मेहनत नहीं है, खाने में उतना ही अच्छा है, मुंह में रखते ही घुल जाए, इतना टेस्टी लड्डू बनता है। एक मैं आपको तोड़कर बताती हूँ। देखिए कितने सॉफ्ट लड्डू बने हैं, देखने में कितना अच्छा लग रहा है। आप एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा।